Hello everyone, welcome to Library Academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं लाइब्रेरी ट्रेनिंग के लेके। बार बार स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि मुझे इंटर्नशिप करना है या हमें ट्रेनिंग लेनी है, तो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि इसमें बिलिस और एमलिस दोनों मांगा गया है। यानी कि आपके पास कोई एक भी है, बिलिस है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, एमलिस है तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए ये IIT Jodhpur में ये वैकेंसी निकली हुई है, तो आप समझ सकते हैं आईआईटी से अगर आपको ट्रेनिंग मिलता है तो काफ़ी आपके लिए फ़ायदेमंद होगा और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है चार है और आपका लास्ट डेट है दस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक। इस पोस्ट से रिगार्डिंग कैसे आपको अप्लाई करना है, कहाँ इसका नोटिफिकेशन मिलेगा, कैसे फॉर्म आपको मिलेगा, इस सब के बारे में हम लोग देखेंगे आगे। उससे पहले देखिए इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसमें रिटन टेस्ट होगा, फिर इंटरव्यू होगा। तो उसी के रिगार्डिंग मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। देखिए हमारे पास जो Library Academy App पे जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं Library Academy App. वहाँ पे जाने के बाद आपको चार बैच मिलेंगे, जैसे मैराथन बैच दिल्ली लाइब्रेरियन के लिए डीएसएसबी लाइब्रेरियन बैच है, जेकेएसएसबी है और आरएसएमएसएसबी लाइब्रेरियन राजस्थान लाइब्रेरियन के लिए भी है। और आने वाले समय में जो भी कोई स्टेट का वैकेंसी आता है तो उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे। लेकिन अभी अगर आप किसी भी लाइब्रेरी के तैयारी करना चाहते हैं जिसका सिलेबस आपको नहीं पता है, जैसे इसका सिलेबस आपको पता नहीं है लेकिन इसमें लाइब्रेरी का ही रिलेटेड पूछा जाएगा, ये भी आपको पता है, तो आप मैराथन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए बैच ज्वाइन करने के लिए आपको Library Academy App डाउनलोड करना होगा। उसके ऐप में जाने के बाद आपको स्टोर में जाना होगा और स्टोर में जाने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए काफ़ी नॉमिनल फीस है, जैसे कि आपको साढ़े आठ सौ सात सौ रुपये का आपको कोर्स है। टोटल आपको जितने भी टॉपिक है वो कवर कराए जाएंगे। बाकी उसके बाद अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो भी वो बेस्ट है। तो चलिए सबसे पहले हम इसके वेबसाइट पर चलते हैं। ऑफिशियल ऑफिशियल वेबसाइट का नाम है I I T J dot A C dot in, यानी I I T Jodhpur dot A C dot in. आप गूगल में IIT Jodhpur लिखेंगे आ जाएगा वेबसाइट। वहाँ पे जाने के बाद आप इन्हें थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा नीचे तो आपको दिखेगा अनाउंसमेंट में। तो अनाउंसमेंट में आपको दिखेगा सेकंड नंबर पर, यहाँ पे सेकंड में दिखेगा advertisement for library training at IIT Jodhpur. इस पर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसे ओपन होगा इनके सेकंड पेज, और उसमें लिखा होगा यहाँ पे दो तीन चीज़ें देखिएगा। यहाँ पे नंबर वन में एडवर्टाइजमेंट, जहाँ से नोटिफिकेशन ओपन होगा यहाँ पे। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म और रजिस्ट्रेशन फॉर्म, कैसे आपको रजिस्टर करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से लेना है, ये इस पर क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएगा और अप्लाई करने का भी ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और आपको कहीं नहीं जाना है, आईआईटी जे यानी कि IIT Jodhpur की वेबसाइट पर जाना है। सबसे पहले होम वेबसाइट पर ही जाने के बाद अनाउंसमेंट में देखिएगा फर्स्ट सेकंड नंबर पे यहाँ पे होगा। उसके बाद आपको कुछ जो पीडीएफ मिलेगा कुछ ऐसे मिलेगा और आप उसको अच्छे से रीड कीजिएगा। तो देखिएगा ये आठ फरवरी का ही ये आया हुआ है, थोड़ा सा लेट वीडियो बनाया जा रहा है किसी कारणवश। तो देखिए आपको इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है आप यहाँ देख सकते हैं। उसके बाद इन्होंने बोला है कि जो graduate and post graduate in library science में जो स्टूडेंट हैं उन्हीं को लिए ये पोस्ट है। और जैसे कि अगर आप बिलिस करते हैं तो आपको लेवल वन माना जाएगा, यानी कि लाइब्रेरी प्रोफेशनल ट्रेनिंग है, एक तरह का प्रोफेशनल ट्रेनिंग दिया जाएगा, उसमें लेवल वन के तौर पर रखा जाएगा। अगर आपने MLIS किया हुआ है तो लेवल टू के तौर पर रखा जाएगा। और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है चार है।
और वन ईयर का आपको ट्रेनिंग है, डेट जब भी ज्वाइन होगा उसके बाद। तो लेवल वन और लेवल टू में बस इतना ही अंतर है कि लेवल वन के लिए बैचलर डिग्री रिक्वायरमेंट है और लेवल टू के लिए आपको आपको MLIS रिक्वायरमेंट है। बेसिक बेसिक कंप्यूटर आना चाहिए, कोई सर्टिफिकेशन का ज़रूरत नहीं है। और बाकी जो आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा वो आप देख सकते हैं, training professional training will work on different function and service of library using emerging tools and technology in the field of library and information science, acknowledgement related to analytics and have work six day, माने वीक में सिक्स डे आपको काम करना होगा और पूरे वन ईयर में आपको एट दिन का छुट्टी मिलेगा। उसके बाद देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर में लिखते हैं कि रिटन टेस्ट लिया जाएगा, ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा, पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा। मैं आपको बता दूं कि अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं, अगर आपने प्रिपरेशन नहीं किया है किसी भी एग्जाम के लिए, ऐसे एग्जाम होते रहते हैं और आपके पास टाइम बहुत कम रहता है, तो आप, मैंने बताया है मैराथन बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। उसके बाद पर्सनल जो आपका मतलब मंथली मिलेंगे वो देखिएगा, लेवल वन लेवल टू यहीं से डिफाइन किया जाएगा। आपको ट्रेनिंग तो दोनों को सेम दिया जाएगा, लेकिन उनके पैसे में अंतर आएंगे। जैसे किसी ने बिलीव किया है तो पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, एमलिव किया है तो बीस हज़ार रुपये पर मंथ उसको दिया जाएगा। Age limit twenty five year maximum होना चाहिए डेट ऑफ इंटरव्यू और टेस्ट के समय तक। और इसके अलावा आप देखिएगा एट डे का पूरा कैजुअल लीव मिलेगा पूरा कैलेंडर ईयर में, आपको उससे ज़्यादा आपको कोई भी छूट नहीं मिलेगा। उसके बाद आप फैसिलिटी वगैरह ज़्यादा आप मत देखिए। उसके बाद आप कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि राजस्थान से जो है वहीं अप्लाई कर सकते हैं, देश के किसी भी कोने से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि जो ये आई I T है ये स्टेट गवर्नमेंट का नहीं होता है, केंद्र सरकार का होता है। उसके बाद इन्होंने दिया है कि सबसे पहले आपको अप्लीकेशन फिल करना है और अप्लीकेशन यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएगा। मैं अप्लीकेशन आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, देखिएगा अप्लीकेशन कुछ ऐसे ओपन होगा, ठीक है। ये आपको वर्ड पैड में खुलेगा और यहाँ पे आप इजीली भर सकते हैं। यहाँ पे जैसे नाम लिख सकते हैं कुछ भी, जैसे जो भी आपका नाम है, ठीक है। और इसको आ, क्या कीजिएगा, लिखने के बाद ये सभी चीज़ें फिल कर लीजिएगा। और पासपोर्ट साइज भी यहाँ पे ला के इंसर्ट करना होता है, जैसे वर्ड पैड में ना यहाँ से इंसर्ट करना होता है, वर्ड पैड ऊपर होता है और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो पिक्चर पे जाके इंसर्ट कर लीजिएगा। नहीं पता होगा तो साइबर कैफे से आप हेल्प ले लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ वही डिटेल भरना है, जो बेसिक फंडामेंटल डिटेल होती है वो सब, बेसिक जो नॉलेज होती है वो सब फिलअप कीजिएगा। इसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लीजिएगा और इसको भी रखिएगा, दोनों को अपलोड करना है, यानी पीडीएफ भी अपलोड करना है और वर्ड पैड भी अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद आपको इस लिंक पे क्लिक करना है और इनके फॉर्म मतलब खुल जाएंगे एक लिंक, उस पर आपको जाकर फॉर्म फिल फिलअप करना है और जो आपने अभी फॉर्म फिलअप किया है उसको भी अपलोड करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिएगा यहाँ पे वेबसाइट पर आ जाइएगा आप, ये गूगल का फॉर्म है एक तरह का। और यहाँ पे देखिएगा name, first name, last name वगैरह, फादर नेम, जेंडर वगैरह, ये सब करने के बाद नेक्स्ट करना होता है। और नेक्स्ट करने के बाद आपको वो जो आपने फॉर्म फिलअप किया है उसको सबमिट करना होता है, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, उसके नीचे देखिएगा, देखिए लास्ट जो डेट जो है दस मार्च तक है, आप अप्लाई कर सकते हैं पाँच पी एम तक। और candidate have the no pro.
ओरिजिनल मतलब कि आपको जो होता है वो आपको डॉक्यूमेंट जो है वो ज्वाइन टाइम ऑफ ज्वाइनिंग के समय ही ले जाना है, अभी मतलब नहीं ले जाना है, ठीक है। उसके बाद और कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है, इतना ही करना है। और ऑफिशियल इनके ईमेल आईडी है office, office slash library at the rate of I I T J dot A C dot in. देखिए इनका सिलेबस इन्होंने मेंशन नहीं किया है तो मैं सिलेबस के रिगार्डिंग कुछ भी बात नहीं बोलूँगा आपको। और आपको अगर प्रिपरेशन करना है तो हमारा सब ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी अगर आप सिलेबस चाहते हैं तो आप इनको मेल कीजिएगा, I hope ये आपको भेजते हैं, ठीक है। तो और कुछ अगर आपको इन्फॉर्मेशन लगता है कि मुझे जानना चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जो मैंने नहीं बताया है आपको मैं बता दूं एक बार। आपको 25 ईयर एज होना चाहिए, बिलिस और MLIS कंप्लीट होना चाहिए, ए, मतलब कि अपेयरिंग में नहीं होना चाहिए, एक बार ध्यान रखिएगा। अपेयरिंग में अगर हैं आप तो कैसे ट्रेनिंग करने जाइएगा? ऐसे बहुत लोग ऐसे पूछते हैं मुझसे कि मैं सर अपेयरिंग में हूँ और मैं आपको ट्रेनिंग लेना चाहता हूँ, तो अपेयरिंग में तो कॉलेज कीजिएगा कि आप जाकर अप्लाई कीजिएगा वहाँ। उसके बाद अगर आपका रिजल्ट क्लियर नहीं हुआ है, आपने बिलीव का एग्जाम दे दिया है, तो आप मार्च तक इंतजार कीजिए। जो भी आपका जो लास्ट डे है आप एप्लीकेशन का, आपको मैंने बताया 10 मार्च तक। अगर आपका 10 मार्च तक रिजल्ट क्लियर होता है तो अप्लाई कीजिए, अदरवाइज मत कीजिए, क्योंकि जब आपका मार्क्स ही नहीं रहेगा तो वो इंटरव्यू के लिए कैसे बुलाएंगे, किस बेसिस पर आपको बुलाएंगे। तो आपका डिग्री फाइनल होना चाहिए, यानी कि आपका रिजल्ट क्लियर हो जाना चाहिए। कोई एक पेपर आपका फंस गया है और आपका क्लियर नहीं है तो आप नहीं एलिजिबल है, एक बात ध्यान रखिएगा। इग्नू वाले स्टूडेंट के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होता है कि वो एक दो पेपर लटक जाता है उनका, यानी लटकने का मतलब है कि फेल हो जाते हैं। उसके बाद वो, अ, फिर बोलते हैं कि मैं तो 5 पेपर निकाल दिया हूँ, एक ही पेपर तो है, लेकिन आप फेल हैं तो फेल हैं, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप पूरे पेपर आपको निकालने पड़ेंगे तब आप एलिजिबल हैं। तो I hope इतना ही था इन्फॉर्मेशन, और अगर आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप ऐप पे कांटेक्ट कर सकते हैं या आप मैसेज कर सकते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए जॉब के साथ।